वेलकम टू जीरो से जिनियस तक इसक्यू टेस्ट में आपसे पुछेंगे जीकिये के 10 important सवाल और उसके जवाब भी बताएंगे तो चलिए देखते हैं सवाल काफी important है इसलिए आप इसक्यू टेस्ट को आनते तक जरूर खेलिए तो पहला सवाल आपके सरको की सरवेधिक लंबाई किस राज में है आपको जब आप सचने के लिए मिलेंगे पास सेकिंड का समय ज्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं तो आंसर सचने के लिए समय सुरू होते हैं अब राइट आंसर है आपसर नमबर D किस राज में है राइट आंसर है आपसर नमबर C क्वेश्चन नमबर 3 भारत की सबसे बारा ब्यवसाइक बैंक कौन सा है राइट आंसर है आपसर नमबर B SBI क्वेश्चन नमबर 4 राष्ट्रिये राज मार्ग संख्या एक तथा दो को सम्मिलित रूप से किस नाम से जाना जाता है राइट आंसर है आपसर नमबर A Grand Trank Road क्वेश्चन नमबर 5 भारत में वायू सेना एकेडमी कहां पर इस्तित है राइट आंसर है आपसर नमबर D हैदराबाद क्वेश्चन नमबर 6 भारतिये नौस देना का पर्थम अध्यक्ष कौन थे राइट आंसर है आपसर नमबर A RD Katari क्वेश्चन नमबर 7 दोस्तों यदि आपने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं करा है तो आप अपने फोन की इंटरफेस के सबस्क्राइब बटम पर किली करके सबस्क्राइब कर लिजिए और बिल आइकन को जरूड दबा देजे क्योंकि ये चाइनल आपके सिलिबस को फ़लो करता है धन्याबाद question number 7 भारत की पर्थम वायू से न किन अस्थलों के बीच चलाई गई right answer है option number C इलहाबाद से नैनी के बीच चलाई गई question number 8 केंदरिये बैंकिंग जाज समिती के अस्थापना कब हुई थी right answer है option number B 1931 में question number 9 की स्थ वार्थ इम्पेरियर बैंक को आंसिक रूप से राश्ट्रिये करन करके उसका नाम भार्थिये स्टेट बैंक रखा गया सवाल बहुत अच्छे हैं right answer है option number A 1935 में question number 10 भार्थिये वायू सेना का पर्थम अध्यक्ष कौन थे right answer है option number A शुर्बतो मुखर जी option number A right answer है question for you imperial bank की अस्थापना किस वर्ष की गई सवाल अच्छे हैं और ये competitive एकजाम वाले कई बहर आपसे पूछ चुके हैं इसलिए दोस्तों आप इसका आंसर जानते हैं तो comment box में keep for you करके comment करिए नहीं तो हम next वीडियो में इसका right answer आपको जरूर बताएंगे तो वीडियो लाइक कर दिये तो धन्यावाद नहीं करे तो लाइक जरूर करिए question तो अच्छे थे बिलकुल अच्छे थे इसलिए WhatsApp गुरूप में एक बार जरूर इस वीडियो को share कर दिजिए जो करते हैं उन्हें बहुत बहुत धन्यावाद तो मिलता हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में धन्यावाद बंदे मात्रम